वक्त हमारे साथ मौजूद हैं लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के jamui प्रत्याशी Arun Bharti. सर, सबसे पहला सवाल है कि पहली बार लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं और ऐसी सीट से जहां पर आपके साले chirag paswan दो बार से सांसद रहे हैं, कैसे देखते हैं?
देखिए, अ, 2014 में जब चिराग जी पहली बार यहाँ चुनाव लड़े थे और तब से जो उन्हें जनता का आशीर्वाद और, अ, उनसे, अ, उम्मीदें उनको रही हैं, उन्होंने उसको पूरा करने का काम किया है। पिछले jamui में पिछले 25 सालों में जो विकास की, की गति नहीं मिल पाई थी, पिछले 10 सालों में चिराग जी ने किया है। चाहे वो केंद्रीय विद्यालय हो, चाहे वो मेडिकल कॉलेज का हो, चाहे झाझा से चकाई का रेलवे का परियोजना हो, गाँव को सड़कों से जोड़ना हो, गाँव को बिजली से जोड़ना हो, उन्होंने ये सारे कार्य किए हैं। उन्हीं के कार्य को मैं आगे ले जाने के लिए आया हूँ, अधूरे कार्य को पूरा करने आया हूँ और नई परियोजनाएं भी अपने संसदीय काल में मैं यहाँ लाने का प्रयास करूँगा। और इस, इस बातों को लेकर के मैं जनता के पास जा रहा हूँ। उनका बहुत प्यार, बहुत आशीर्वाद मुझे मिल रहा है और मुझे पूरा उम्मीद है कि यहाँ की जनता मुझे अपना बेटा बना करके संसद में भेजेगी।
जब Arun Bharti का नाम सामने आता है तो परिवार का, परिवारवाद का नाम भी जुड़ जाता है। तेजस्वी यादव ने एक ट्वीट किया है, Facebook पे पोस्ट भी किया और परिवारवाद को लेकर आप पर निशाना साधा। साफ कहा है कि ऐसे रणभूमि से आते हैं जहां पर उनके पिता से लेकर जो पूरा परिवार है वो राजनीति में था, तो परिवारवाद तो सबसे ज़्यादा एनडीए में है, कैसे देखते हैं?
देखिए, अ, मेरी राजनीतिक पृष्ठभूमि रही है पहले से। मेरी माँ और राजनीति में थी, दो बार एमएलए और दो बार एमएलसी रह चुकी है। मेरा विवाह भी एक राजनीतिक परिवार में हुआ था, एक स्टॉलवर्ट के परिवार में हुआ था, तो उनका सानिध्य मिला, बहुत चीज़ें सीखने को भी मिली। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की जो परिवार के परिवार की परिवारवाद की जो परिभाषा है, उसमें अगर उन्होंने ये कहा है कि अगर कोई काबिलियत है, उसमें योग्यता है, उसने पहले से काम किया हुआ इस क्षेत्र में, तो उनके आने पे यहाँ कोई परिवारवाद नहीं होता। मैं 2021 जब से परिवार और पार्टी टूटा था, मैं चिराग जी के साथ चट्टान की तरह खड़ा खड़ा रहा हूँ। पार्टी को बिल्ड करने में, बिहार की जनता से विश्वास लेने में, आशीर्वाद लेने में हम लोग सक्रिय रूप से लगे रहे हैं। और आ, उस समय भले ही मैं कैमरे के सामने नहीं आता था, लेकिन पर्दे के पीछे से ये सारे काम होते थे। 2024 के लोकसभा चुनाव में मैं, मैं, मैं प्रत्यक्ष रूप से चुनावी राजनीति में सामने आ गया हूँ और मैं यहाँ jamui से चुनाव लड़ रहा हूँ। चिराग जी के अधूरे, अधूरे कार्य को मुझे पूरा करना है। मेरा भी एक सवाल रहेगा कि जिस परिवार से चार-चार लोग चुनाव लड़ रहे हैं, वहाँ तो समाजवाद है, लेकिन जहाँ से सिर्फ एक अगर काबिलियत के, के आधार पे अगर यहाँ से चुनाव लड़ रहा है तो परिवारवाद है। इस परिभाषा को ज़रा वही समझाएंगे कि ये कैसे हो सकता है।
Arun Bharti जी, सवाल ये भी है कि पहली बार प्रत्याशी बने और पहली बार ही प्रधानमंत्री आपके रैली में आ रहे हैं, जनसभा को संबोधित कर रहे हैं, सबसे आखिरी लोकसभा सीट होती है jamui, तो किस तरीके से देखते हैं? क्योंकि jamui का जब नाम सामने आता है तो नक्सल प्रभावित क्षेत्रों का भी नाम सामने आ जाता है, तो कहीं ना कहीं एक बड़ी जिम्मेदारी होगी इन तमाम चीज़ों को सुनिश्चित करना।
देखिए, प्रधानमंत्री जी, यशस्वी प्रधानमंत्री जी अगर हमारे चुनाव प्रचार, ये हमारे चुनाव प्रचार में jamui से शुरू कर रहे हैं, यहाँ की चुनावी यात्रा बिहार की अगर jamui से शुरू कर रहे हैं, तो ये हम लोगों के लिए बहुत सौभाग्यशाली, सौभाग्य की बात है। और ये jamui की जनता भी उनके लिए काफ़ी भाग्यशाली मतलब साबित हुई है, जिसके कारण से पिछली बार जब हम लोग चुनाव लड़े थे और उन्होंने अपना चुनावी यात्रा बिहार के jamui से शुरू की थी और हम उनचालीस में से उनचालीस सीटें जीते थे।
उनके फिर से यहाँ शुरू करने पे मुझे पूर्ण विश्वास है कि हम लोग यहाँ चालीस की साठ चालीस सीटें जीतेंगे और मोदी जी के चार सौ के लक्ष्य को पार करेंगे।
एक आखिरी सवाल है कि लगातार आप जनसभा कर रहे हैं, लोगों से मुलाकात भी कर रहे हैं, इस बीच ऐसी क्या कमी लगी जो jamui में आप चाहते हैं कि इस बार अगर आप जीत कर आते हैं तो उसे पूरा करें?
हमारी सबसे पहली प्राथमिकता ये होगी कि चिराग जी के जो अधूरे कार्य हैं, जैसे जो मेडिकल कॉलेज बन रहा है अभी, उसका कार्य अभी भी प्रगति पे है, वो पूर्ण नहीं हुआ है, अंडर कंस्ट्रक्शन है, उस कार्य को गति दी जाए। जो झाझा से चकाई का जो रेलवे की परियोजना है उसमें और गति लाई जाए। आ, बहुत सारे गांव जो अभी बचे हुए हैं, जिनको सड़कों से जोड़ना है, जिनको बिजली से जोड़ना है, इन कामों में प्रगति लाई जाए।
चलिए, बहुत शुक्रिया। ये थे हमारे साथ Arun Bharti, लोजपा रामविलास के प्रत्याशी हैं इस बार jamui से, और साफ कहा कि वो जो कमी, जो चीज़ें लगी हैं कि इस बार पूरी रह गई है, जो chirag paswan के अधूरे सपने हैं उसे पूरा करना है। साथ ही साथ कहा कि जो परिवारवाद की सवाल खड़ा करते हैं उनके खुद के परिवार में सभी लोग नेता हैं और हम पर यह सवाल खड़ा किया जा रहा है। वीडियो जर्नलिस्ट सत्येंद्र कुमार के साथ उत्कर्ष, न्यूज़ नेशन, jamui.